तो मेरे प्यारे एश्येंट आज जो है मेरे हाथ में आप लोग देख रहा है कोश्चन बैंक, तो मेरे प्यारे एश्येंट बहुत सरा परकासन का कोश्चन बैंक आता है, लेकिन कोश्चन बैंक तो हम खई लिए, या बहुत सारे एश्येंट लोग नहीं खर दे कोश्चन ब तो मैं guarantee देता हूँ अगर जो भी student मेरे बताने पर अगर question bank को उस तरह से अगर पढ़ लेते हैं तो मैं guarantee के साथ करता हूँ किसी भी विद्यार्थी का सारे 400 या 400 से कम नहीं आगा जो तेस तरह का विद्यार्थी उन्हें सारे 400 पर अगा और जो थोड़ा कम जोर है उन्हें 400 एकदम हर subject में 80% मैं guarantee देता हूँ हर subject में 80% आगा कैसे आगा वो guarantee मैं बताता हूँ आप लोग का question है कि question bank से कैसे तयारी करे जो 400 परलस नंबर आए तो चलिए मेरे प्यारे एश्वेंट आज जो ही है question bank के बारे मैं बताने जा रहा हूँ ठीक है ना और question मैं मैं बताऊंगा question bank कौन से लेना चाहिए सबसे पह देख सकते हैं कि लगबग आप लोग को 9,1,10 होगे आप लोग को है ना और इधर होगे आप लोग को 14 साल यानि कि 10 से 14 यानि कि लगबग 15 साल का आप लोग के पास question रहेगा कितने साल का question 15 साल का इस में से आप लोग को क्या करना है per day exit है ना 15 दिनों में हर विषय का 1 exit 15 दिनों में मार लेना है और सभी को एकदम याद कर लेना है ठीक है ना याद कर लेना है उसके बाद मैं बताता हूं कैसे याद करना है ठीक है ना याद कर लेना है लेकिन कैसे याद करना है कैसे बात आप लोगो question में कोई बहुत सरा question गलती दिया हुआ रहता है तो अपने-पने coaching या school या college को जो भी teacher होंगे उनसे त्यारी करें साथ ही साथ उसमें देखिया आप लोग कि दो साल के अंदर में पूछा है मेरे प्यार लाल उसको छोड़ देना है उसको छोड़ दे उसको एकदम से छोड़ दीजिए ठीक है ना उसको एकदम से छोड़ दे जो भी दो साल के अंदर में question पूछा उसको एकदम छोड़ दीजिए अब पीछे के 5 साल का तयारी कीजिए एकदम subjective में 5 साल कौन सा एयर में पूछा है और कौन सा कोस्चन सबसे ज्यादा बार पूछा जा रहा है उस कोस्चन को फिर पकरिए ठीक ना पांच साल का पर लिजे फिर 2009 से उठाइए मैटर और उसमें पकरिए आप लोग कि कौन सा कोस्चन ज्यादा पूछता है कौन सा कोस्चन ज्यादा प ये और पांच नमबर वला के लिए, जो ज़्यादा बार पुछा है दो साल के पहले, उसका एक नोट्स बना लेंगे, और जो एक एक बार पूछा है उसका नोट्स बनाएंगे, ठीक है ना, और उसी को हम लोग बढ़ियाँ से याद करेंगे, और अपने टीचर के नोट्स जो है खतम कर दीजिए एक दब है ना 15 साल का question जो है खतम कर दीजिए बात रागिया मेरे प्यार लाल कौन सा परकासन का question bank के लिए तो my trick का यदि आप लोग के student है कौन सा my trick का अगर आप लोग के लिए बल्ले बल्ले आए ये captain publication का जो है आप लोग का question bank है है ना इंटर वालों के लिए बताऊंगा और ये जो है रोशनी publication का है ये फिलिप कार्ट, Amazon सभी पर मिल्यागा आप लोग को ये उपलब्द है ठीक है और आप लोग के पास होगा ये question bank चिंता नहीं करना है ये आप लोग के लिए बहुत ही best quality से त्यार किया गया है एक ये question को बहुत ही बेतरीन तरीका से हर विशय को math, physics, chemistry जो भी है सभी विशयों का है साथ ही साथ आप लोग को metric वाला को गया अब हम लोग इंटर वाले में चलते हैं इंटर वाले जितने भी ये student है आप लोग question bank पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते हैं अगर आप लोग 2025 में चाहते हैं कि 400 पलस नमबर मुझे सर आ जाए ठीक ना जो तेस्तरा के student है वो सारे 400 प जिससे आप लोग को एक भी question इदर उदर नहीं होने जा रहा है और objective जो है आप लोग को handwriting notes मिलेगा और objective जो है 400 पलस आप लोग को मैं दे रहा हूं objective ठीक है जो कि आपको exam में पूरा पूरा एकदम question लरेगा वही चीज मैं देने जा रहा हूं 400 से 400 नमर जुकेगा नहीं आप लोग का लहर मचेगा और मेरे प्यारे सिंट टोपर के पढ़ने का तरीका यही है कि हर साल का question bank वो पढ़ता है यही टोपर का नियम है और टोपर कहता है कि मैं ऐसे पढ़ रहा हूं यह नहीं कहेगा वो कहेगा कि जो भी पढ़ते है serial by serial पढ़िए टोपर का कहना यह होता है तो चलिए मेरे प्यारे सिंट यह आप लोग को मैं पूरा बता दिया हूँ अगर आप लोग को लेना है तो ले सकते हैं और आप लोग को मैं बता दिया हूँ मैट्रिक वालो के लिए यह रोशनी पब्लीकेशन का ठीक है ना आप लोग जयूर ले तो चलिए मेरे प्यारे सिंट हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा हो ते एक लाइक करें और अपने दोस्तों में सियर करें साथ ही करें तो चले इतना है वेस्ट अपलाग जय हिंद जय भारत